तो फ्रेंड्स, हम लोग बात कर रहे थे अकाउंटेंसी के चैप्टर नंबर सिक्स के बारे में। Retirement of a Partner हमारा चल रहा था। इसकी अभी तक मैंने सिर्फ दो ही पार्ट अपलोड किए हैं, जिसमें पहले पार्ट में मैंने आपसे बात की थी एक तो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो और गेनिंग रेशियो के बारे में। इसके अलावा सेकंड पार्ट में मैंने आपसे बात की थी ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Revaluation Account के बारे में, जिसे आप लोग बोलते हो revaluation of assets and reassessment of liabilities, जो कि आपके सामने टॉपिक का नाम नजर आ रहा है। देखो, वैसे तो आप लोग सोचोगे कि सर ये टॉपिक हम लोग तीसरी बार पढ़ रहे हैं। पहली बार आपने पढ़ा change in profit sharing ratio amongst existing partner वाले चैप्टर में, दूसरी बार ये टॉपिक पढ़ा एडमिशन ऑफ अ पार्टनर में, और तीसरी बार अब ये टॉपिक आप पढ़ रहे हो Retirement of a Partner में। देखो, आप पूछोगे सर डिफरेंस क्या है, तो डिफरेंस तो देखा जाए तो वास्तविक में कुछ भी डिफरेंस नहीं है। जो ट्रीटमेंट वहां पर था वही ट्रीटमेंट यहां पर है। जैसे Revaluation Account आप पहले बनाते थे वैसे ही Revaluation Account अभी बनाओगे। बस मैं आपकी प्रैक्टिस के लिए कुछ न्यू एंट्रीज आपके लिए करवा दूंगा। वैसे अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है। क्या करोगे, वीडियो को थोड़ी सी स्किप करो, क्वेश्चन देखो, वीडियो पॉज करो, सॉल्व करो, देन आंसर को मैच करो। सेकंड क्वेश्चन के साथ भी अगर आपको आता है Revaluation Account बनाना तो क्वेश्चन देखो, वीडियो पॉज करके आंसर खुद से सॉल्व करो, सारी Journal Entries करो, फिर वीडियो प्ले करके चेक करो कि हाँ वाकई आप Revaluation Account में पक्के हो गए या नहीं हुए। तो देखो, जिनको आता है उनके लिए तो गुड, और जिनको नहीं आता उनके लिए वेरी गुड। मैं एक बार जल्दी से आपको Revaluation Account बनाना बता देता हूं और शॉर्ट में बता देता हूं कि भाई एंट्रीज आपको कैसी करनी है। तो आपको फॉर्मेट तो सभी लोगों को पता है, पर्टिकुलर्स अमाउंट और पर्टिकुलर्स अमाउंट होता है, बाकी ऊपर आप हेडिंग लिखोगे Revaluation Account, और इसके अंदर आता क्या क्या है अब जरा वो सुन लो। तो आती हैं सिर्फ दो ही बातें, एक तो होता है हमें लॉस, एसेट्स और लाइबिलिटीज को दोबारा से रिवैल्यू करते टाइम, दोबारा से चेक करते टाइम या तो होगा लॉस या होता है प्रॉफिट, यानी या होती हैं फायदे वाली बातें। तो अगर डेबिट साइड है, डेबिट साइड क्या लिखोगे, सारे लॉसेस। याद रखा करो यार, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस और लॉसेस, क्रेडिट ऑल इनकम्स और गेन्स। तो सारी इनकम्स को, सारे गेन्स को क्या करोगे, क्रेडिट करोगे, लॉसेस को डेबिट करोगे। अब लॉस कब होता है, फायदा कब होता है, ये बात सुन लो दोबारा से, ठीक। सुनो, सबसे पहले हम फायदे की बात कर लेते हैं। सपोज करो मशीन की वैल्यू इंक्रीज हो गई या बिल्डिंग की वैल्यू इंक्रीज हो गई। अरे भाई एसेट की वैल्यू इंक्रीज होती है तो फायदा होता है। पहले बिल्डिंग पाँच लाख की थी, आज की डेट में सात लाख हो रही, अरे भैया फायदा हो गया दो लाख का। इसके अलावा लाइबिलिटी सपोज करो किसी को पहले हमें देने थे पाँच हज़ार रुपये, बट हमने उससे दोबारा पूछा, हमने कहा भाई बताओ हमें तुम्हारे कितने रुपए देने हैं, उसने कहा भैया तीन हज़ार रुपये। मैंने कहा यार ये सही है यार, मैं तो सोच रहा था पाँच हज़ार देने हैं, बट देने कितने हैं तीन हज़ार, दो हज़ार का फ़ायदा, तो डिक्रीज इन लाइबिलिटी। और एक और होता है फ़ायदा जिससे होता है, वो होता है आपका अनरिकॉर्डेड एसेट्स। तो बाई चांस एक टाइपराइटर था जिसको मैंने बुक्स ऑफ अकाउंट से हटा चुका था, मैंने देखा ये किसी काम का ही नहीं है, बट आज की डेट में जब मैंने Revaluation किया तो मैंने देखा यार ये एटलीस्ट दो तीन हज़ार का तो बिक ही जाएगा, तो दो तीन हज़ार रुपये क्या है, फ़ायदा है आपके लिए। ठीक, सेम अगर हम लोग डेबिट साइड देखें, अगर हम लॉसेस की बात करें तो इसके जस्ट अपोजिट कर दूं। अपोजिट क्या, जैसे डिक्रीज इन एसेट, एसेट की वैल्यू कम हो गई, मशीन की वैल्यू पहले थी पाँच लाख रुपए, अब हो गई तीन लाख रुपए। भाई मशीन की वैल्यू कम होगी तो आपको नुकसान होगा। दूसरी चीज़ इंक्रीज इन लाइबिलिटीज़, तो लाइबिलिटीज़ की वैल्यू बढ़ गई, हमें देने थे पाँच हज़ार, सामने वाला इंसान कह रहा है भैया आपको सात हज़ार रुपये देने हैं, तो यानी दो हज़ार रुपये लाइबिलिटी बढ़ गई। और तीसरा अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी, ऐसी लाइबिलिटी जो आपने रिकॉर्ड ही नहीं की अभी तक, भाई रिकॉर्ड नहीं की तो अब रिकॉर्ड करो और सामने वाले की पेमेंट भी करो, तो सब कुछ आपको करना पड़ेगा। किस में करोगे, Revaluation Account में। अगर आप टोटलिंग करो डेबिट साइड और क्रेडिट साइड को, तो बाई चांस डेबिट साइड अगर आपका बैलेंस बचता है तो आपका क्या बचेगा, टू प्रॉफिट ऑन Revaluation. बाकी आपको इसे ट्रांसफ़र करना है ए में, बी में और सी में। कौन से रेशियो में, ओल्ड रेशियो में। अगर बाई चांस क्रेडिट साइड कम पड़ता है तो क्रेडिट साइड क्या लिखोगे, बाय लॉस ऑन Revaluation. किस किस में ट्रांसफर कर दोगे, ए में और बी में और सी में। ठीक है, ये लो भाई स्टार मेरे बड़े सुंदर बन गए। एक चीज़ और ध्यान रखना, यहाँ पर भी स्टार बना देता हूँ। स्टार क्यों बनाया, क्योंकि या तो प्रॉफिट आएगा या लॉस आएगा, दोनों चीज़ एक साथ नहीं आएंगी। तो ये है आपका टोटल Revaluation Account, आप लोग देख सकते हो सब कुछ आपके सामने है। समस्या आप लोगों को पता है किसमें आती है, जो आप लोग रोते हो ना, पता है किस चीज़ में रोते हो, एंट्रीज करने में। फिर आप सोचते हो भैया एंट्रीज करनी तो हमें आती ही नहीं है, जबकि मैं आपको एक बात बताऊं ना, Revaluation Account बनाने से ज़्यादा आसान एंट्रीज हैं। अगर छः पॉइंट्स का क्वेश्चन आ जाए ना, तो भले आपकी एक आध एंट्री गलत हो जाए तो पांच नंबर तो मिल ही जाएंगे, लेकिन Revaluation Account बनाने के लिए आएगा ना, तो अगर छः में से एक पॉइंट भी गलत कर दिया ना, तो दो या तीन नंबर ही मिलेंगे। तो मान के चलो यार कि एंट्रीज में ज़्यादा फायदा है हमें। अब एंट्रीज करना है भी कितनी आसान, वो सुनो, एक एक से सारी एंट्रीज बता रहा हूँ। ठीक, जब भी Revaluation Account के डेबिट साइड में कोई चीज़ लिखी जाती है, कहाँ कहाँ मैंने, ध्यान से सुनो, Revaluation Account के डेबिट में कोई चीज़ लिखी जाती है तो आपको डेबिट करना है Revaluation Account के। किसे करना है, Revaluation.
देखो Revaluation Account के डेबिट साइड लिखा है तो Revaluation को डेबिट करो, Revaluation Account के क्रेडिट साइड लिखा है तो Revaluation Account को क्रेडिट करो। एक एंट्री मैं आपको बताता हूं, जैसे डिक्रीज इन एसेट, सपोज करो डेबिट साइड लिखा है मशीन दस हजार रुपये, डेबिट साइड क्या लिखा है, यहां पर लिखा है मशीन दस हजार रुपये। क्या एंट्री करोगे भाई? Revaluation Account के डेबिट साइड लिखा है ना, तो revaluation account debit to machinery, दस हजार दस हजार हो गया। चलो क्रेडिट साइड सपोज करो यहां पर लिखा था इन्वेस्टमेंट रुपीस बीस हजार रुपए, क्रेडिट साइड लिखा है, क्या लिखा है, इन्वेस्टमेंट। क्रेडिट कैसे करोगे? Revaluation को, तो investment account debit to revaluation account बीस हजार बीस हजार, हो गई बात खत्म। इतनी आसान सी तो एंट्रीज होती हैं, बस आपको समझना ये पड़ता है कि वो जो अमाउंट आप लिख रहे हो, वो जो एंट्री आप लिख रहे हो, वो Revaluation Account में डेबिट साइड लिखोगे या क्रेडिट साइड लिखोगे, और जिस साइड भी लिखोगे उस साइड को आप Revaluation Account से ही करोगे। अगर डेबिट साइड लिखोगे तो revaluation account debit, credit side लिखोगे तो to very to revaluation account, बाकी एक साइड तो आपको पता ही है। चलो क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे और काफ़ी सारी चीज़ें देखेंगे हम लोग। टी एस ग्रेवाल बुक में आपके पास दो ही क्वेश्चन हैं, एक क्वेश्चन नंबर 23, एक क्वेश्चन नंबर 24। दोनों ही क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा, दोनों ही क्वेश्चन की एंट्रीज भी करवाऊंगा, दोनों ही क्वेश्चन का Revaluation Account भी मैं आपके सामने बनवाऊंगा। तो देखो वैसे तो आपको इस क्वेश्चन में साफ-साफ लिखा है कि आपको Journal Entries करनी है, बट भाई हम कहाँ मानेंगे, हमने तो जब कहा है कि हम Revaluation Account बनवाएंगे तो बनवाएंगे भाई, कुछ भी हो जाए। ये लो भाई, तो मैं शॉर्ट में जल्दी से लिख दूं, ये हो गया पार्टिकुलर्स, ये हो गया अमाउंट, ये हो गया अगेन पार्टिकुलर्स और ये हो गया अमाउंट, और छोटा सा लिख देता हूँ Revaluation Account. ये लो भाई, आप लोग बोल लेना चाहो तो कि सर स्पेलिंग पता नहीं क्या लिख दी। चलो चेक करो, एक एक एंट्री, एंट्री भी करेंगे, Revaluation Account में पुट भी करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है the value of furniture is to be increased by बारह हज़ार। भाई फर्नीचर की वैल्यू बढ़ गई बारह हज़ार से। अच्छा ऊपर लिख दूं क्या, यहाँ लिखोगे आप सारे प्रॉफिट्स क्रेडिट साइड, यहाँ लिखोगे सारे लॉसेस, ताकि आपको आसान रहे। ठीक, अब मशीन की वैल्यू बढ़ गई, मशीन की वैल्यू बढ़ेगी तो भैया फायदा हो रहा है, एसेट बढ़ रहा है बारह हज़ार रुपये से, भैया फायदा यानी प्रॉफिट किस साइड आएगा, क्रेडिट साइड। लिखोगे क्या, बाय फर्नीचर, कितना है बारह हज़ार रुपये। अब बताओ भाई एंट्री, एंट्री कैसे करोगे, पहले ये देखो क्रेडिट साइड लिखा है डेबिट साइड लिखा है, भैया लिखा तो क्रेडिट साइड है, क्रेडिट साइड लिखाना तो Revaluation को क्रेडिट करना है, तो डेबिट कैसे करोगे, फर्नीचर, तो furniture debit to revaluation account, हो गई एंट्री। अभी भी समझ में ना आ रही हो ना एंट्री, तो धीरे धीरे सारे पॉइंट्स देखो भाई, मैं कहता हूं माइंड में बैठ ही जाएंगी सारी बातें। चलो सेकंड पॉइंट देखो, the value of stock to be decreased by दस हजार रुपए। भाई स्टॉक की वैल्यू दस हजार रुपए से डिक्रीज हो गई, दस हजार रुपए कम हो गई, स्टॉक यानी एसेट, एसेट कम होगी तो भैया नुकसान हो रहा है, अपना स्टॉक कम हो गया। मैंने कहा बिल्कुल भाई, कहाँ लिखोगे, डेबिट साइड, क्या लिखोगे, टू स्टॉक, कितना कम हो रहा है, दस हजार रुपये। अब पूछोगे सर एंट्री, ये बताओ Revaluation Account के डेबिट साइड है या क्रेडिट साइड है? अब आप देख रहे हो सर Revaluation Account में डेबिट साइड लिखा है, तो डेबिट किसे करोगे? Revaluation Account को। तो revaluation account debit to stock. चलो नेक्स्ट पॉइंट पर आ जाओ। Machinery of the book value of पचास हजार is to be depreciated by दस परसेंट। भाई पचास हजार की मशीनरी थी और उस पर डेप्रिसिएशन लग गया दस परसेंट, यानी मशीन की वैल्यू कम हो गई, तो डेप्रिसिएशन लगेगा, मशीन की वैल्यू कम होगी, एसेट की वैल्यू कम होगी, क्या होगा? लॉस। कहाँ आएगा? डेबिट साइड। तो डेबिट साइड लिखोगे टू मशीनरी। कितना है? पचास हजार का दस परसेंट आएगा पाँच हजार रुपये। एंट्री बताओ भैया, इस बार Revaluation Account के डेबिट साइड है, तो डेबिट क्या करोगे? Revaluation Account को। तो revaluation account debit to machinery. चलो नेक्स्ट पर आओ, प्रोविजन। और प्रोविजन के बारे में मैंने आपको बताया, कोई भी प्रोविजन होगा, प्रोविजन हमेशा लाइबिलिटी होती है, लाइबिलिटी की तरह ही ट्रीट करोगे इसे आप। तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट फाइव percent is created on debtor forty thousand. सबसे पहले तो आप लोग फोर्टी थाउजेंड का फाइव परसेंट निकाल लो, फाइव परसेंट बनाना है ना, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, आपका दो हज़ार रुपये आएगा। कितना आएगा? दो हज़ार। अब प्रोविजन बढ़ गया, प्रोविजन बनाना है यानी एक लाइबिलिटी बढ़ गई, और भैया लाइबिलिटी बढ़ेगी तो लॉस तो होगा आपको। तो ये देखो भाई, to provision for doubtful debt, debit side आएगा, लॉस है तो कितना था? दो हज़ार रुपये। एंट्री बोलो, डेबिट साइड लिखा है ना, तो revaluation account debit to provision for doubtful debt. इसके बाद नेक्स्ट आओ, अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट। अनरिकॉर्डेड एसेट कहाँ आती है? क्रेडिट साइड। भैया फायदा हो गया, वो इन्वेस्टमेंट जिसके बारे में हमें पता ही नहीं था, अब मिल गई वो इन्वेस्टमेंट। ये लो भाई, तो फायदा है, क्रेडिट साइड लिख दो, बाय इन्वेस्टमेंट कितना है? दस हजार रुपये। बताओ एंट्री बताओ सर, इस बार क्रेडिट साइड लिखा है, क्रेडिट साइड लिखा है तो Revaluation को क्रेडिट करोगे, तो investment debit to revaluation account. ये लो, इतनी आसान आसान एंट्री है। बाकी एक लास्ट पॉइंट और, an item of one thousand included in bills payable. एक आइटम है एक हज़ार रुपये का है, बिल्स पेबल में जुड़ा हुआ है। आगे पढ़ो क्या हुआ है, is not likely to be claimed. भाई किसी ने क्लेम ही नहीं किया, यानी किसी को हमें पे ही नहीं करना। बिल्स पेबल यानी वो बिल जिसकी पेमेंट करनी थी बट अब पे नहीं करना, यानी हमारे लिए फ़ायदा है भैया, किसी को पे नहीं करना। तो बाय बिल्स पेबल कितना है? एक हज़ार रुपये। बस हो गया क्वेश्चन खत्म। टोटलिंग कर दो। अच्छा एंट्री इसकी, तो भैया एंट्री याद करो, क्रेडिट साइड लिखा है हमने, क्रेडिट किसे करोगे? Revaluation को, यानी bills payable account debit to revaluation account एक हज़ार और एक हज़ार। अब आप सोच रहे हो मैं क्या ढूंढ रहा हूँ, तो मैं ढूंढ रहा हूँ भाई कैलकुलेटर, और जल्दी से देख लो टोटलिंग, तो क्रेडिट साइड ही ज़्यादा आ रही है, बारह और दस बाईस, बाईस और एक तेईस हज़ार रुपये। ये लो भाई ट्वेंटी थ्री, दोनों साइड ज़्यादा, डेबिट साइड कम पड़ेगा। लिखोगे क्या? To profit on Revaluation transfer to कौन कौन है पार्टनर, एक्स वाई जेड। देखो भाई तो ये है 10 और 5 15, 15 और 2 कितना होता है 17। अब 23 में से 17 माइनस कर लो, तो 23 में से अगर आप 17 माइनस करोगे तो ये आपका आएगा 6000 रुपये, और 6000 रुपये आएगा। रेशियो आपको पता है ओल्ड रेशियो 5 3 2, तो 5 और 3 8 और 2 10, तो 6000 को 10 से डिवाइड करो 600, तो 6 पंचे 3000 रुपये, छः तिया अठारह सौ रुपये और छः दूनी बारह सौ रुपये। भाई मैंने हिंदी में बोल दिया, आप लोग अपने हिसाब से कैलकुलेशन कर लीजिएगा। चलो पहला क्वेश्चन समाप्त। मैंने कहा था दो क्वेश्चन है टी एस ग्रेवाल में और दोनों ही क्वेश्चन मैं करवाऊंगा आपको, एंट्रीज भी और आपके क्वेश्चन भी। एंट्री मैंने लिख के नहीं बताई, बट भाई आप लोग इतने तो समझदार हो ना। ये लो जल्दी से आप लोग पढ़ो क्वेश्चन नंबर 24, और मैं बनाता हूँ जब तक छोटा सा एक फॉर्मेट, क्योंकि क्वेश्चन में एंट्रीज मुझे काफ़ी ज़्यादा दिख रही हैं तो मैं फॉर्मेट थोड़ा सा एडजस्ट करके बनाऊंगा। जल्दी से आप लोग क्वेश्चन को रीड कर लो भाई। तो पर्टिकुलर्स अमाउंट और अगेन पर्टिकुलर्स अमाउंट, ये लो भाई क्वेश्चन पढ़ो। एबीसी पार्टनर है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो 2 to 1 है, बी ने डिसाइड किया है रिटायर होना चाहता है, भाई हो जाए अच्छी बात है। एसेट लाइबिलिटी इस ये चीज़ें हैं सारी, क्रेडिटर्स है, बिल्डिंग है, प्लांटेड मशीनरी है, स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल है, स्टॉक ऑफ फिनिश्ड गुड्स है। भाई दो दो स्टॉक दे रखा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। आ, फिर डेप्टर्स दे रखे हैं। अब ये सारे एडजस्टमेंट है, आपको सॉल्व करना है, आपको एंट्रीज भी करनी है। देखो सबसे पहला पॉइंट है building to be appreciated by 20%। भाई बिल्डिंग की वैल्यू 20% से बढ़ गई, एप्रिशिएट हो गई, भैया बढ़ गई तो फायदा, फायदा यानी क्रेडिट साइड। लो भैया क्रेडिट साइड मैंने लिख दिया, क्या लिख दिया, बाय बिल्डिंग। बिल्डिंग थी कितने की पहले, दिख रही है आपको, बिल्डिंग थी 1 लाख रुपए की, और 1 लाख रुपए का 20% आप लोग जानते हो 20,000 रुपए। इसके बाद सेकंड पॉइंट, अच्छा एंट्री Revaluation Account में कहाँ लिखा है, Revaluation Account में लिखा है क्रेडिट साइड। क्या एंट्री करोगे, एंट्री करोगे building account debit to revaluation account. Credit side लिखा है तो क्रेडिट आप Revaluation Account को करोगे, तो building debit to revaluation account. दूसरा देखो plant and machinery to be reduced by 10%। ये लो भाई प्लांट एंड मशीनरी 10% से कम हो गया, तो प्लांट एंड मशीनरी एसेट है, एसेट की वैल्यू आपकी कम होगी तो यानी आपका लॉस। तो plant and machinery, plant and machinery था कितने का, प्लांट एंड मशीनरी था 40,000 का, 40,000 का 10% 4,000 रुपये। एंट्री Revaluation Account के डेबिट साइड है तो revaluation account debit to plant and machinery. Next आओ भाई, तो ये provision for 5% created for doubtful डेप्ट। तो प्रोविजन मैंने क्या बताया, लाइबिलिटी। तो ये देखो डेप्ट कितने के, 20,000 रुपए के। 20,000 रुपए का आपको निकालना है कितना, 5%। तो 20,000 का 5% 1,000 रुपए। और प्रोविजन है, लाइबिलिटी है, यानी नुकसान है, कहाँ आएगा, डेबिट साइड। तो टू प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेप्ट कितना है आपका, 1,000 रुपये। इसके बाद देखो स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल, To be valued at अठारह हज़ार। स्टॉक रॉ मटेरियल का अठारह हज़ार हो गया। स्टॉक रॉ मटेरियल का कितना था? बीस हज़ार। ओफो भैया बीस हज़ार का था, अठारह हो गया, यानी लॉस हो रहा है। तो to stock of raw material कितने का लॉस हो रहा है? दो हज़ार रुपये का। सिर्फ ध्यान रखना वो आता है जो लॉस हो रहा है या जो फायदा हो रहा है, जितनी वैल्यू का मतलब कम या ज़्यादा हो रहा है। अब आप पूछोगे सर एंट्रीज कहाँ लिखा है? Revaluation Account में डेबिट साइड, तो revaluation account debit to stock दो हज़ार, दो हज़ार। आगे बढ़ो, इसके फिनिश्ड गुड्स हो गया थर्टी फाइव थाउजेंड। फिनिश्ड गुड्स कितने का था? थर्टी। ओ वाओ, तो थर्टी से कितना हो गया? थर्टी फाइव। भैया यहाँ तो फायदा हो गया, हमें स्टॉक की वैल्यू बढ़ रही है, तो स्टॉक ऑफ फिनिश्ड गुड्स कितना है? फाइव थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, तीस से पैंतीस हो गई तो फाइव थाउजेंड रुपीज़। इसके बाद और देखो, an old computer previously written off, एक ओल्ड कंप्यूटर है जिसे आप पहले राइट ऑफ कर चुके हो, जिसे पहले आप बुक से हटा चुके हो, वाज सोल्ड फॉर दो हज़ार एस स्क्रैप। भाई आपने कूड़े कचड़े में उसे दो हज़ार का बेच दिया, भाई एटलीस्ट दो हज़ार का तो बिका, फायदा है या नहीं है? आप कह सकते हो अनरिकॉर्डेड एसेट। तो बाय कंप्यूटर कितना लिखोगे? दो हज़ार रुपये। अच्छा एंट्री भैया Revaluation Account कहाँ लिखा है? क्रेडिट साइड, तो computer debit to revaluation account, ये लो भाई। और देखो जरा, तो फर्म हेड टू पे पाँच हज़ार टू इंजर्ड एम्प्लॉय। ओफो, पाँच हज़ार फर्म को पे करना है, किसको? एक एम्प्लॉय इंजर्ड, इंजर्ड हो गया, यानी ये आपका वर्कमैन कंपनसेशन एक जैसा, क्या आप वर्कर्स को कंपनसेट कर रहे हो। कहाँ लिखोगे? डेबिट साइड। क्या लिखोगे? चलो या तो लिख दो आप वर्कमैन कंपनसेशन, या फिर आप लिख सकते हो, या फिर आप सीधा ये भी लिख सकते हो, आ, टू एम्प्लॉय या टू इंजर्ड एम्प्लॉय। तो आपको कितना पे करना है? पाँच हज़ार रुपये। बस Revaluation Account में और कुछ भी नहीं है, आप करोगे अब टोटलिंग और निकालोगे आंसर। तो बीस पाँच पच्चीस, अगेन मैं कहूँगा क्रेडिट साइड ज़्यादा है, तो बीस पाँच पच्चीस और दो सत्ताईस हज़ार रुपये, बीस पाँच पच्चीस और दो सत्ताईस हज़ार रुपये। डेबिट साइड कम पड़ रहा है तो डेबिट साइड आपका निकल के आता है टू प्रॉफिट ऑन Revaluation. भाई निकालो, डेबिट साइड आ रहा है चार और एक पाँच, पाँच और दो सात, सात और पाँच बारह। अब सत्ताईस में से आप बारह माइनस करोगे तो ये आपका आएगा पंद्रह हज़ार रुपये, और आप इसे ट्रांसफ़र कर दोगे। पार्टनर कौन कौन है? पार्टनर हमारे पास A B C two two one ratio है, तो A B C two two one है, टू प्लस टू प्लस वन यानी फाइव, और थ्री तो फाइव थ्री, थ्री टू या सिक्स, थ्री टू जा सिक्स और थ्री वन जा थ्री। अब आप कहोगे सर इसकी एंट्री, तो भाई कहाँ लिखा है? Revaluation Account के डेबिट साइड। तो revaluation account debit to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. Revaluation account में आ जाएगा पंद्रह हज़ार रुपये, ए में छः हज़ार, बी में छः हज़ार, सी में आपका तीन हज़ार रुपये। अच्छा एक बात और, छोटी सी बात, अगर बाई चांस क्वेश्चन में लिखता कि आपको ये revised value new balance sheet में शो नहीं करनी है, तब क्या करते आप?
अगर लिखा हो रिवाइज्ड वैल्यू आपको न्यू बैलेंस शीट में शो नहीं करनी है, आपको ये values as it is show करनी है, तो आप क्या एंट्री करोगे, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। वहां पर आपको न्यू रेशियो गिवन होगा तो आप निकालोगे सेक्रीफाइसिंग रेशियो, और जो ये पंद्रह हजार रुपये आया है ना, इसे आप गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग बांट दोगे। तो फ्रेंड्स फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Revaluation Account में आपका और कुछ भी नहीं है। इसके बाद आपकी जो नेक्स्ट वीडियो रहेगी उसमें मैं आपसे बात करूंगा accumulated profits loss general reserve के बारे में, और उसके बाद आपकी शायद लास्ट वीडियो रहेगी जिसमें मैं आपसे revaluation account, partners capital account, balance sheet तीनों साथ में बना के देखेंगे, क्योंकि उसके बाद वाला जो टॉपिक है ना एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, वो आपके सिलेबस में नहीं है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतनी है, इतना ही। अगर आपको ये PDF चाहिए तो आप हमारे चैनल की membership ले सकते हैं, ज्वाइन बटन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके अलावा Live Classes हमारे ऐप jhansi Institute of Commerce पर चल ही रही हैं, तो वहाँ वो भी चीज़ भी आप ट्राई ले सकते हो। इसके अलावा बाकी मैं क्या कहूँ, फॉर्मेलिटी हो गई। हाँ, Instagram पर फॉलो जरूर कर लेना। बाकी मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।